हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे, मजे में होंगे और पॉजिटिव फील कर रहे होंगे। आपको हमेशा पॉजिटिव फील करना है क्योंकि एक पॉजिटिव थॉट आपके लाइफ में सौ गुना पॉजिटिविटी अट्रैक्ट करता है, राइट। और आज के इस स्टडी में हम देखेंगे आपके इस रिश्ते का पास्ट, प्रेजेंट, नियर फ्यूचर और फाइनल फ्यूचर, ठीक है। चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वक्त इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, लाइक करने से एनर्जीज एक्सचेंज हो जाती है। अगर आपको आपकी Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहां पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करने, ठीक है। एंजल्स, क्रिस्टल्स, ब्रेसलेट, क्रिस्टल्स या क्रिस्टल्स के जो भी प्रोडक्ट्स लेने हैं सेम नंबर पे कांटेक्ट करना है। मेरा सिर्फ एक नंबर है जो वीडियो में डिस्क्रिप्शन में है। दोनों चैनल पे और इंस्टा पे सेम नंबर है। कमेंट में आए नंबर पे आपको रिप्लाई नहीं करना है, ठीक है। गाइड करिए यूनिवर्स, मेरी व्यूअर्स की, मेरी व्यूअर्स की लव रिलेशनशिप का पास्ट बताइए। इनके रिश्ते के पास्ट में क्या हुआ है, इनके रिश्ते के पास्ट में क्या हुआ है, इनके रिश्ते का past, the chariot, three of pentacles, इनके रिश्ते का पास्ट, वर्ल्ड। इन कार्ड्स को क्लैरिफाई करें। Four of pentacles, magician, eight of cups, bottom में यहाँ पे टेन ऑफ वैंड्स, ठीक है। तो मैजिशियन है यहाँ पे, तो ऑल साइंस रीडिंग आई है, ठीक है। मैजिशियन का कार्ड ऑल एलिमेंट्स को बताता है, तो रीडिंग सबके लिए है। तो आपके रिश्ते के पास्ट में हंड्रेड परसेंट आपके पर्सन ने आपको थर्ड पार्टी के लिए चीट किया है, ठीक है। इस पर्सन ने आपसे मूव ऑन किया है। बहुत टाइम तक आपका रिश्ता अच्छे से चला है, प्यार बहुत विश फुलफिलमेंट थे आप दोनों एक दूसरे के, हमेशा से ही दिल था दोनों का एक दूसरे से शादी करने का, लेकिन थर्ड पार्टीज की वजह से आपके इस रिश्ते में अब बहुत ज्यादा नेगेटिव एनर्जीज बढ़ी, मिसअंडरस्टैंडिंग्स बढ़ी। आपके पर्सन ने अपने घर वालों की बात सुनी और आपसे जो इनकी रियल फीलिंग्स आपके लिए है कि ये पर्सन आपके बिना जी नहीं सकते, रह नहीं सकते, डिप्रेशन में जाएंगे, परेशान रहेंगे, ये जो भी एनर्जीज थी आपको लेकर इस पर्सन ने आपसे छुपाई और इन्होंने खुद आपको इस रिश्ते से जाने के लिए कह दिया है थर्ड पार्टी के लिए। इनको लगा था कि ये जो कर रहे हैं वो उस टाइम सही था, इनका डिसीजन सही था आप दोनों के लिए, क्योंकि इनके घर वाले आपको वैसे भी अपनाना नहीं चाहते थे और अगर ये अपने घर वालों के अपोजिट जाकर आपको अपनाते हैं तो कुछ अच्छा नहीं होता था, ना आपके साथ ना इनके साथ। ये लोग आपको कभी भी सुकून से जीने नहीं देते थे। आपने बहुत जैसे कि इस पर्सन को फोर्स किया होगा शादी करने के लिए, लेकिन आपके अंदर का बचपना देखकर इस पर्सन ने आपको उस टाइम पे ना तो आपकी बात सुनी और ना ही आपको वैल्यू दी, ठीक है। इन्होंने अपने ही मन की बात करी है, जो कि इनको लगता है कि इनका डिसीजन कभी गलत हो ही नहीं सकता, और उस टाइम पे सही था अपने घर वालों की बात सुनकर किसी और से शादी करना, और इन्होंने किसी और से या तो शादी कर ली है या तो इनका शादी फिक्स हो चुका है, एंगेजमेंट हो चुका है और ये पर्सन ने आपसे मूव ऑन कर लिया है रिसेंट पास्ट में, ठीक है।
और इन्होंने आपको मजबूर किया कि आप भी मूव ऑन कर लीजिए। ये पर्सन अब आपके साथ कभी नहीं आ सकते, आप दोनों के रिश्ते में कभी कुछ अच्छा नहीं हो सकता, आपका रियूनियन कभी नहीं हो सकता, आप इनको माफ कर दीजिए। इस पर्सन ने आपसे लिटरली माफी मांगकर अपनी रियलिटी छुपाकर आपसे मूव ऑन किया है पास्ट में, ठीक है। गाइड करिए यूनिवर्स, इनके रिश्ते की करंट सिचुएशन बताइए, इनके रिश्ते के करंट सिचुएशन में क्या चल रहा है, इनके रिश्ते की करंट सिचुएशन में क्या चल रहा है, इस रिश्ते की करंट सिचुएशन में क्या चल रहा है, इस रिश्ते की करंट सिचुएशन में क्या चल रहा है। Nine of wands, eight of swords, इस रिश्ते की करंट सिचुएशन, हाई प्रीस्टेस, इन कार्ड्स को क्लैरिफाई करें, इन कार्ड्स को क्लैरिफाई करें। फिर से four of pentacles, queen of wands, ten of wands. इस वक्त भी आपके रिश्ते में बहुत ज़्यादा नेगेटिव एनर्जीज है, आपके पर्सन का बहुत बार दिल करता है आपके लिए एफर्ट्स लगाने का, आपसे बात करने का। इवन ये पर्सन आपको बहुत ज़्यादा विजुअलाइज करते रहते हैं, इनको आपके इल्यूजन्स आते रहते हैं। ये आपके इस रिश्ते के पास में ही स्टक है। इन्होंने आपको किस तरह से बुरी तरह से ट्रीट किया है, आपके साथ कितना गलत बिहेवियर किया है, आप, आपके अनकंडीशनल लव का इस पर्सन ने मजाक बनाकर रख दिया है, या आपके पर्सन को करंट में फील हो रहा है। अब भी ये पर्सन प्रोटेक्शन के एनर्जीज में ही है। इन्होंने जिससे भी शादी करी है या तो करने वाले अपने फैमिली बर्डन के चलते, अभी भी आपके पर्सन उस एनर्जी से, उस बर्डन से निकलने की कोशिश भी नहीं कर रहे, ठीक है। ये बन चुके हैं उसी एनर्जीज में, ये स्टक है आपके रिश्ते की पास्ट के एनर्जीज में और करंट पे थर्ड पार्टी के बर्डन में आपके पर्सन बंधे हुए हैं। इस वजह से इनको आपसे डर लग रहा है, आपसे बात करने का डर लग रहा है, प्रोटेक्शन की एनर्जीज फील हो रही कि अभी भी अगर आपके लिए एफर्ट्स लगाएंगे, अगर आपसे बात करेंगे तो कुछ नेगेटिव हो सकता है। आप इस पर्सन को फिर से मजबूर कर सकते हो शादी के लिए, जो कि अभी जो कि इनके लिए इम्पॉसिबल है, ये कुछ नहीं कर पाएंगे। और हाई प्रीस्टेस की एनर्जीज बताती हैं अभी भी ये पर्सन फैमिली बर्डन में होने के लिए और फैमिली बर्डन में होने की वजह से आपके लिए कुछ स्टैंड नहीं ले पाएंगे, आपकी साइड नहीं ले पाएंगे। तो अगर ये आपसे बात करेंगे तो आप इनकी बात नहीं सुनोगे, आप इनको इग्नोर करोगे, क्योंकि आप जो चाहते हो आपको अभी भी ये पर्सन देने के लिए रेडी नहीं है। फैमिली बर्डन इस पर्सन के ऊपर बहुत ज़्यादा है, लेकिन इनको कहीं ना कहीं यकीन है कि आज नहीं लेकिन कल। हाई प्रीस्टेस फ्यूचर को बताता है कि इन्होंने फ्यूचर को लेकर सोच कर रखा है कि ये इस वक्त इस एनर्जी से निकल नहीं पा रहे, लेकिन ये फ्यूचर में जरूर इस इस एनर्जी से निकलेंगे, इनको कुछ तो राह दिखाई देगी, यूनिवर्स इनकी हेल्प करेंगे, भगवान इनकी सुनेंगे, भगवान इनकी मुराद पूरी करेंगे और आप दोनों का रियूनियन कराएंगे। ऐसा इनको करंट पे लग रहा है, ठीक है। ये आपके लिए कुछ स्ट्रॉन्ग स्टैंड लेने के लिए रेडी नहीं है और ना ही एफर्ट्स लगाने के लिए रेडी है। इस पर्सन को इस वक्त डर लग रहा है आपसे बात करने का, आपके लिए एफर्ट्स लगाने का, ठीक है। और इसका एक रीजन ये भी हो सकता है कि आपके पर्सन ब्लैक एनर्जीज में फंसे हुए हैं, ठीक है। तो ये ब्लैक एनर्जीज भी इनको जो कि आपको लेकर कुछ अच्छा सोचने नहीं दे रही है, इसी वजह से ये पर्सन सब नेगेटिव ही सोच रहे हैं, ठीक है।
गाइड करो यूनिवर्स। ये पास्ट और प्रेजेंट जिनसे भी रेजोनेट हुआ है, इनके रिलेशनशिप का नियर फ्यूचर बताइए। अगले 15-20 दिन की, एक महीने की एनर्जीज, इस रिश्ते में क्या हो सकता है, इस रिश्ते में क्या चेंजेस आ सकते हैं अगले 15-20 दिन एक महीने में, इस रिश्ते में क्या चेंजेस आ सकते हैं। Hierophant, six of wands, five of cups, three of wands, justice, four of pentacles with nine of swords, nine of wands, bottom में है डेथ। तो एक्चुअली देखिए आपके रिलेशनशिप का लिटरली बोलूंगी कि ट्रांसफॉर्मेशन पीरियड चल रहा है, ठीक है। तो आपके पर्सन को अभी भी रियलाइजेशन नहीं है, ये फ्यूचर को लेकर ही अभी भी इंतजार कर रहे हैं और अगले एक महीने के एनर्जीज में भी ये पर्सन आपको इंतजार ही कराते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये अपनी फीलिंग्स आपसे छुपा कर ही रखेंगे। अगर इस पर्सन का सिर्फ एंगेजमेंट हुआ है तो इनका शादी होने के चांसेस है। अगर अभी तक इनका सिर्फ रिश्ता देखा जा रहा है तो इनका एंगेजमेंट होने वाला है अगले 15-20 दिन एक महीने में, ठीक है। इनका शादी पहले से हो चुका है तो ये पर्सन आपको जैसे कि थर्ड पार्टी के साथ लॉयल बनने की कोशिश करेंगे, थर्ड पार्टी को खुश करने की कोशिश करेंगे और बैक ऑफ द माइंड आपको चलाते रहेंगे। आपके साथ इनका बहुत दिल रहेगा कि इनको सक्सेस चाहिए, इनको आपसे शादी करनी है, आपके साथ जस्टिस करना है, ये आपके साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं, क्योंकि आपका प्यार तो इस पर्सन के लिए ट्रू है, भले इनका है या नहीं है आपको डाउट होगा, लेकिन इनको पता है कि आप इनसे बहुत प्यार करते हो, तो ये आपके साथ बहुत गलत कर रहे हैं। ये एनर्जीज इनको 15-20 दिन एक महीने में बहुत बार फील होगी, लेकिन इनको रिग्रेट रहेगा कि इन्होंने आपको छोड़कर थर्ड पार्टी को चूज कर लिया। थर्ड पार्टी के साथ इनको कुछ भी खुशी नहीं मिलती है, लेकिन फिर भी इनको वहीं पे रहना पड़ेगा। प्रोटेक्शन की एनर्जीज इनको अगले एक महीना भी फील होगी और आपको आपके साइड से जो इनको डर फील होता है कि आप इनको डिस्टर्ब कर सकते हो, आप इनकी मैरिड लाइफ को खराब कर सकते हो, आप थर्ड पार्टी को कुछ बताने की कोशिश कर सकते हो, तो ये पर्सन लिटरली चाहते हैं कि आप इनसे दूर रहो अगले 15-20 दिन एक महीना। इन्होंने जैसे कि मान लिया है कि सब कुछ खत्म है, अब कुछ नहीं हो सकता, और शायद इनके अंदर वो स्ट्रेंथ कभी नहीं आएगी आपके लिए एफर्ट्स लगाने की, ठीक है। एक्चुअली यस, ये रीडिंग आपको नेगेटिव तो कर रही होगी, लेकिन जो है वो बताना पड़ता है। तो आपके पर्सन ने मान लिया है कि अब इस रिश्ते में कुछ अच्छा नहीं हो सकता और आप इनसे दूर रहो और अगले एक महीने तक ये एनर्जी चेंज होने के चांसेस नहीं है, ठीक है। आपको भी लगेगा कि मेरे साथ गलत किया, मेरे साथ इनजस्टिस हुआ, मुझे धोखा दिया इस पर्सन ने, जैसे कि आपके दिल से कर्ज बद्दुआ इस पर्सन के लिए निकलते हुए दिखाई दे रही है। आप इस पर्सन को माफ नहीं करोगे अगर आपके साथ जस्टिस नहीं होगा। आपको ये पर्सन कुछ भी करके आपकी जिंदगी में वापस चाहिए, लेकिन ऐसा अगर नहीं होता है तो आपके दिल से बहुत ज्यादा बददुआएं निकलते हुए दिखाई दे रही है इस पर्सन के लिए। आप कितना भी एफर्ट्स लगाओ, कितना भी इनसे बात करने की कोशिश करो, ये पर्सन आपको या तो नेगेटिव रिप्लाई करेंगे या तो रिप्लाई ही नहीं करेंगे। ऐसी एनर्जीज अगले एक महीने में बनेगी। गाइड करो यूनिवर्स। इस रिश्ते का फाइनल फ्यूचर क्या हो सकता है?
इस रिश्ते का फाइनल फ्यूचर क्या हो सकता है? इस रिश्ते का फाइनल फ्यूचर क्या हो सकता है? इस रिश्ते का final future ace of swords, ace of pentacles. इस रिश्ते का final future eight of eight of swords, clarify, ten of wands, nine of nine of cups, seven of wands, bottom में मैजिशियन। तो यस, अगर आप देखिए आपने बहुत मैनिफेस्ट किया इस पर्सन को, बहुत मतलब एफर्मेशंस बोलते हो, लॉ ऑफ अट्रैक्शन की टेक्निक्स को यूज करते हो, अलग अलग टेक्निक्स यूज करते हो, स्पेल्स करते हो, भगवान से जैसे कि डेली प्रे करते हो, इसी वजह से एंजल्स आपका साथ जरूर देंगे, यूनिवर्स आपका साथ जरूर देंगे, आपकी लव लाइफ में मिरेकल जरूर होगा, ठीक है। यहाँ पे है आपके पर्सन फाइनल फ्यूचर में इनको ये रियलाइजेशन हो जाएगा, क्योंकि डेथ था आपका, डेथ था आपके नियर फ्यूचर पे, मतलब कि आप दोनों का ही ट्रांसफॉर्मेशन पीरियड चल रहा है। तो इस ट्रांसफॉर्मेशन पीरियड में आपके पर्सन को भी नेगेटिव एनर्जी से गुजरना पड़ेगा, आपको भी नेगेटिव एनर्जी से गुजरना पड़ेगा। कुछ टाइम में आपके पर्सन को रियलाइजेशन हो जाएगा कि इन्होंने गलती करी है आपसे मूव ऑन करके, और ये अपनी गलती सुधारने के लिए एफर्ट्स लगाना शुरू करेंगे। ये पर्सन आपके लिए एफर्ट्स भी लगाते हुए दिखाई दे रहे हैं, आपको बड़ा वाला, आपको न्यू अपॉर्चुनिटी इस रिश्ते में देना चाहेंगे आपके साथ, जो कि आपको खुशियों का न्यू डोर ओपन करेंगे। इस रिश्ते के न्यू बिगिनिंग के लिए पर्सन एफर्ट्स लगाएँगे, क्योंकि इनको ये रियलाइजेशन हो जाएगा कि आप इनकी विश फुलफिलमेंट हो और इनको आपके अलावा कोई भी सुकून नहीं दे सकता, चैन नहीं दे सकता। और अगर आपके कर्ज और बददुआएं इस पर्सन को लगती रहेगी तो इनकी जिंदगी में हमेशा हमेशा के लिए एक काला अंधेरा छा जाएगा, नेगेटिविटी छा जाएगी और ये इस एनर्जी से डरेंगे, क्योंकि ये तब तक इसी एनर्जीज को महसूस करेंगे, नेगेटिव एनर्जीज को, जब तक कि ये पर्सन फिर से आपके पास लौटेंगे नहीं। और इनको ये समझ में आ ही जाएगा कुछ टाइम के बाद कि ये जो भी इनकी जिंदगी में हो रहा है, नेगेटिव एनर्जी जो बढ़ रही है, वो सिर्फ और सिर्फ आपको धोखा देने की वजह से है। जब इनको ये क्लियर हो जाएगा तब ये पर्सन आपके लिए हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स लगाएँगे, आपको इनके साइड से कम्युनिकेशन रिसीव होगा, आपके रिश्ते में जजमेंट होगा, आपके साथ जस्टिस होगा, ठीक है। जजमेंट बताता है कि आपको इंतजार करना पड़ेगा इस रिश्ते में हीलिंग के लिए, आप दोनों के पैचअप के लिए, आप जैसे चाहते हो वैसे एनर्जी जिस रिश्ते में मिलने के लिए आपको टाइम लगेगा। सब्र रखना है, सब्र का फल मीठा होता है। ये पर्सन सामने से कम्युनिकेट करेंगे और आपका मैनिफेस्टेशन कंप्लीट होगा, ठीक है। आपको वेटिंग एनर्जी इस पर्सन को नहीं देनी है, इनका इंतजार करते मत बैठो, आप जैसे चाहते हो वो एनर्जी जरूर मिलेगी, बस आप वेटिंग एनर्जी से बाहर निकलो, लेट गो की एनर्जीज में आपको जाना पड़ेगा, ठीक है। मैजिशियन भी आपको डिवाइन टाइमिंग का इंतजार करने के लिए बताता है और जजमेंट भी आपको डिवाइन टाइमिंग का इंतजार करने के लिए बताता है। तो आपके रिश्ते में हंड्रेड परसेंट सब कुछ अच्छा होगा, जैसे आप चाहते हो थर्ड पार्टी भी रिमूव होगी, ये पर्सन वापस लौटेंगे, आप दोनों का शादी भी होगा, आपको गुड न्यूज इस रिश्ते में मिलेगी, हीलिंग मिलेगी, एक मिरेकल के जैसे आपकी लव लाइफ बदल जाएगी, ठीक है। बस आपके अंदर वो एनर्जीज होनी चाहिए कि आप इनका इंतजार कर सकते हो पॉजिटिव माइंडसेट के साथ, ठीक है।
मिराकल तो हंड्रेड परसेंट है, ठीक है। मिराकल पे भरोसा करो, मिराकल उन्हीं के साथ होता है जो मिराकल पे भरोसा करता है, ठीक है। तो आपको भरोसा करना होगा कि आप दोनों के रिश्ते में सब कुछ अच्छा होगा, यूनिवर्स आपके साथ कभी भी गलत नहीं कर सकते, ठीक है। ये करंट में आपके लिए एंजल गाइडेंस है, लेकिन फिर भी हम एंजल कार्ड से भी देख लेते हैं आपके लिए करंट में एंजल गाइडेंस क्या है। ये जो भी एनर्जीज आई है, इसी एनर्जीज में मेरे व्यूअर्स के लिए करंट में एंजल गाइडेंस क्या है, ऐसी एनर्जीज में मेरे व्यूअर्स के लिए करंट में एंजल गाइडेंस क्या है, इस वक्त क्या जानना जरूरी है मेरे व्यूअर्स के लिए angel guidance. Think twice, something is not to your highest good. इस वक्त इस रिश्ते में कुछ तो ऐसा है जो इस रिश्ते में चेंज लाने के लिए आप आपके पर्सन को रोक रहा है, कुछ तो है जो आपके लिए इस वक्त सही नहीं है, ठीक है। तो आप एक और बार सोच लीजिए कि आपको ये रिश्ता चाहिए कि नहीं चाहिए, या आपको इनका इंतजार करना चाहिए कि नहीं चाहिए, ठीक है। आप ही को एक और बार सोचने के लिए कहा जा रहा है, क्योंकि इस वक्त तो कुछ तो है जो आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। Your soul is yearning for its counterpart, physical meeting is getting closer. आप जो भी डिसीजन लोगे, आप दोनों, आप जो भी डिसीजन लोगे इस रिश्ते में चेंज जरूर लाएगा, ठीक है। आप भले इस पर्सन के साथ रहना चूज करो या तो इनसे मूव ऑन करने का चूज करो, लेकिन आप दोनों का हंड्रेड परसेंट मीटिंग होने वाला है। आप दोनों फिजिकली एक दूसरे से जो कि इन्वॉल्व होते हुए दिखाई दे रहे हो नियर फ्यूचर। अगले छह सात हफ्तों में आप दोनों का फिजिकल मीटिंग होने वाला है, ठीक है। आप फेस टू फेस बात भी करोगे, आपका फिजिकल रिलेशनशिप भी होगा, और इवन ये पर्सन आपको अपने दिल की फीलिंग्स बताने की कोशिश भी करेंगे, ठीक है। तो यस, यही है रीडिंग। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको आपकी Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहां पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करनी है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।